नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और आप क्लास एक से बारह तक शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं, तो आप सबके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है। जी हां साथियों, bpsc से भर्ती होने वाले शिक्षकों का वेतन हुआ है तय। आपको बताना चाहेंगे क्लास एक से बारहवीं तक एक लाख अठहत्तर हजार शिक्षकों की होगी नियुक्ति, चालीस से पचास हजार होगी उनकी पर मंथली सैलरी। जी हां साथियों, विस्तार से जानते हैं। Bihar में क्लास एक से बारहवीं तक एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इनकी सैलरी भी तय कर दी गई है। इन शिक्षकों का मूल वेतन पच्चीस हजार से बत्तीस हजार तक होगा। इस हिसाब से जिला कैडर नियुक्त होने वाले नए शिक्षक को हर महीने लगभग चालीस हजार से पचास हजार रुपए तक वेतन मिलेगा। आपको बता दें, कक्षा एक से पाँच तक के शिक्षक का मूल वेतन पच्चीस हजार, कक्षा छः से आठ तक के टीचर का अट्ठाईस हजार, कक्षा नौ से दस के लिए इकतीस हजार और कक्षा ग्यारह से बारह के लिए बत्तीस हजार रुपये तय किए गए हैं। आपको बता दें, राज्यकर्मी के रूप में इन शिक्षकों के नए पद की स्वीकृति मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता वाली प्रशासी पदवर्ग समिति से मिल गई है। अब कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद सभी पदों को जिलों से रोस्टर क्लियरेंस के लिए भेजा जाएगा। जिलों से आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस के बाद रिक्ति bpsc को भेजी जाएगी। bpsc से परीक्षा के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों को जिला कैडर के रूप में विभिन्न कक्षाओं के लिए शिक्षकों की नियुक्ति होगी। माना यह भी जा रहा है कि मई के अंत तक इन पदों पर नियुक्ति के लिए वैकेंसी आ जाएगी। आपको बता दें, दस दिन में तय होगा परीक्षाओं का पैटर्न। मई के अंत तक वैकेंसी संभव हो सकेगी। अगले दस दिनों के अंदर परीक्षा के लिए सिलेबस और पैटर्न आदि भी तय हो जाएंगे। सौ अंकों के वस्तुनिष्ठ परीक्षा के आधार पर अभ्यर्थियों का चयन होगा। सभी जिलों में कक्षा एक से पांच तक पिचासी हजार दो सौ बाईस पद है। कक्षा छह से आठ तक सत्रह सौ पैंतालीस पद माध्यमिक स्कूलों में, कक्षा नौ और दस के लिए तैंतीस हजार एक सौ छियासी पद और उच्च माध्यमिक स्कूलों में कक्षा ग्यारह व बारह के लिए सत्तावन हजार छह सौ अठारह पद है। आपको बता दें, नया कैडर है, इसीलिए वेतन इनका सभी का तय हुआ है। सभी शिक्षक जिला कैडर के होंगे। जी हां साथियों, शिक्षकों का ये नया कैडर है, इसीलिए इसे प्रशासी पद वर्ग समिति से स्वीकृति मिली और वेतनमान तय हुआ है इन सभी का। सभी नियुक्ति जिला स्तर पर होंगी। ये जिला कैडर के शिक्षक होंगे और राज्य कर्मी का इन्हें दर्जा होगा। और आपको बता दें, अलग-अलग संवर्ग में ये योग्यता क्या है। हाई स्कूल के लिए b.ed या एमएड के साथ एस टेट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षक पद के लिए डीएलएड के साथ टेट या CTET उत्तीर्णता अनिवार्य होगी। जी हां साथियों, बिहार सरकार शिक्षा विभाग जल्द से जल्द मई के अंत तक इन भर्तियों को आयोजित करेगा। इसके लिए शिक्षा विभाग से स्वीकृति के लिए भी जारी है। जी हां साथियों, बड़ी अपडेट है। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें। मिलते हैं इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।